Good morning student. Today we will discuss the concept of pointer to a structure and pointer to array of a structure. मैंने अपने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था structure and array of a structure. आप उस वीडियो को जरूर देखें, तभी आपको आज का टॉपिक और इजीली समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर मैंने यहाँ पर एक स्टूडेंट स्ट्रक्चर बनाया है जिसमें मेंबर जो है हमारा रोल है और नेम है, ठीक है, और नेम जो है वो कैरेक्टर एरे है और इसका साइज जो है ये टेन है, ठीक है। यहाँ पर स्ट्रक्ट स्टूडेंट जो है ये अब यूजर डिफाइंड डेटा टाइप बन चुका है। तो यहाँ पर स्ट्रक्ट स्टूडेंट नाम से जो हम डेटा टाइप बनाए हैं, जो कि यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है, इसका वेरिएबल जो है ये एस वन है, ठीक है। और हम एक पॉइंटर भी लिए हैं जो कि सेम डेटा टाइप का है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अगर इंटीजर वेरिएबल लेते हैं तो इंटीजर पॉइंटर जो है इंटीजर पॉइंटर इंटीजर वेरिएबल को ही पॉइंट कर सकता है। इसी तरह से यहाँ पर जो पॉइंटर पी है ये user defined data type struct student का है और ये वेरिएबल एस वन को पॉइंट कर सकता है। तो यहाँ पर जो एस वन जो है ये वेरिएबल है, and whenever we talking about the variable, a variable is name of memory space. तो यहाँ पर ये मेमोरी का नाम होगा, ठीक है। तो ये मेमोरी का ये स्पेस है और इसका नाम है एस वन, ठीक है। और इसके मेंबर में हम लोग क्या लिए हैं, तो रोल लिए हैं और नेम लिए हुए हैं, ठीक है। और यहाँ जो ये पी जो है ये पॉइंटर है। अगर हम ऐसा लिखें, यहाँ पे देखिए, यहाँ लिख रहे हैं p equal to address of S one. जब हम ये ऐसा लिख रहे हैं तो p जो है इसमें दो सौ असाइन हो जाएगा और दो सौ जब ये असाइन हो जाएगा तो ये इस स्ट्रक्चर को, इस वेरिएबल को ये पॉइंट करेगा। अब क्वेश्चन ये उठता है कि क्या पॉइंटर p के हेल्प से स्ट्रक्चर के मेंबर को हम एक्सेस कर सकते हैं? तो यस, हम लोग कर सकते हैं। तो तरीका हमारा क्या होगा, तो हम लिख सकते हैं p arrow रो। देखिए यहाँ पर एरो जो ऑपरेटर है, ये ऑपरेटर जो है ये मेंबर एक्सेसिंग ऑपरेटर है, लेकिन थ्रू पॉइंटर है, ठीक है। फिर उसी तरह से p arrow name से हम लोग नेम को एक्सेस करेंगे। फिर यहाँ देखिए, यहाँ प्रिंट एफ से हम लोग क्या किए हैं, एक मैसेज दिए हैं roll enter roll and name, और स्कैन एफ से इनपुट ले रहे हैं पी एरो रोल, एड्रेस यहाँ देना बहुत ही बहुत ही जरूरी है, और पी एरो नेम। फिर इस स्टेटमेंट में प्रिंट एफ से हम लोग क्या कर रहे हैं, रोल को देख रहे हैं और नेम को देख रहे हैं। तो चलिए इसे रन करके देखते हैं। देखिए हम मैसेज हमें मिल रहा है इंटर रोल, रोल में हम डाल रहे हैं suppose one one two and name में हम सपोज डाल रहे हैं अमिताभ अमिताभ।
तो देखिए जो हमारे पास जो आउटपुट आया है वो रोल वन हंड्रेड ट्वेल्व आया है और नेम जो है वो अमिताभ आ चुका है। यहाँ पर स्टूडेंट हमेशा कंफ्यूज करते हैं कि स्ट्रक्ट स्टूडेंट जो है ये यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है, तो इससे इसका क्या मतलब है। अगर हम यहाँ ऐसा लिख दें इंटीजर एस वन और यहाँ हम लिख दें इंटीजर पॉइंटर, हम अगर ऐसा लिख दें तो फिर ये उसी तरह से काम करेगा जैसा कि हम लोग पहले पढ़े थे। तो चलिए अब हम लोग समझते हैं pointer to array of structure. देखिए यहाँ पर स्ट्रक्ट स्टूडेंट नाम से यूजर डिफाइंड डेटा टाइप मैंने डिजाइन किया है, जैसे कि इनसाइड जो है मेंबर रोल है और नेम है, ठीक है। और यहाँ पर स्ट्रक्ट स्टूडेंट और यहाँ पर एस वन हम लोग जो ले रहे हैं ये एरे है और इसी को हम लोग बोल रहे हैं एरे ऑफ स्ट्रक्चर, जिसका साइज हमारा फाइव है, ठीक है। और यहाँ पर ले रहे हैं हम लोग स्ट्रक्चर स्टूडेंट पॉइंटर पी, ठीक है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि एरे का कॉन्सेप्ट जो है, जैसे एस वन हमारा एरे है, नेम ऑफ एरे है, तो इसका साइज हमारा अगर फाइव है तो सबस्क्रिप्टिंग एड्रेस हमारा जीरो होगा, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा एंड फोर होगा। और ये जो है हम एज्यूम कर लिए हैं कि ये बेस एड्रेस है टू हंड्रेड एंड इसका बेस एड्रेस जो है टू हंड्रेड फोर्टीन है। यहाँ पर जो P जो है ये एस वन को पॉइंट कर सकता है। अगर P S one को पॉइंट करेगा तो हम लोग इसी को बोलेंगे कि P जो है P is the pointer to array of structure. लेकिन P जो है ये एस वन को कब पॉइंट करेगा, जब हम ऐसा लिखेंगे, जब लिखेंगे हम लोग P equal to S one, यानी तो हम ऐसा भी लिख सकते हैं P equal to address of S zero, क्योंकि हमें पता है कि एरे का जो नाम है itself is a base address. जब हम लोग ऐसा लिखते हैं P equal to S one, तो एस वन का जो बेस एड्रेस है वो P में असाइन हो जाता है, यानी कि टू हंड्रेड इसमें असाइन हो गया है। और ये जो P है ये अब पॉइंटर हो गया है एस वन का, यानी कि P जो है ये पॉइंटर हो गया है एरे एरे ऑफ स्ट्रक्चर का। अब यहाँ पर पॉइंटर के हेल्प से हम लोग इनपुट करना चाह रहे हैं, तो फोर लूप यहाँ चल रहा है। देखिए i equal to zero, i is lesser than five, i plus plus, ये लूप चलाया जा रहा है। स्कैनएफ के हेल्प से यहाँ पर p arrow roll और p arrow name से हम लोग इनपुट ले रहे हैं और p को प्लस प्लस कर रहे हैं। तो जब i का वैल्यू जीरो होगा तो हम लोग यहाँ पर फर्स्ट एड्रेस पर यानी जीरो एड्रेस पर हम लोग रोल को और नेम को रखेंगे, और p जब प्लस प्लस होगा तो ये जो है इस, इसे पॉइंट करेगा, ठीक है। तो फिर हम लोग वन पोजीशन पर हम लोग इनपुट कर लेंगे। फिर इसी तरह से ये जब टू होगा तो हम लोग यहाँ चले आएंगे, ठीक है। और जब ये थ्री होगा तो हम लोग यहाँ चले आएंगे और इनपुट करेंगे, और जब ये फोर होगा तो हम लोग यहाँ चले आएंगे।
ठीक है। और यहाँ पर फोर्थ लोकेशन में हम लोग रोल और नेम को इनपुट कर लेंगे। लेकिन यहाँ पर देखिए आउटपुट करने के लिए फिर से हम लूप चला रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो पॉइंटर है पी के हेल्प से हम लोग मेंबर को फिर से एक्सेस कर रहे हैं। यहाँ देखिए P arrow roll and P arrow name, यानी कि मेंबर को हम लोग पॉइंटर से फिर से एक्सेस कर रहे हैं और पी प्लस प्लस कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हो गया है कि लास्ट जो है पी जो है ये इंक्रीमेंट करते करते लास्ट पोजीशन में पहुंच गया है, इसीलिए यहाँ पर p equal to one लाना बहुत बहुत ही जरूरी है। तो जो ही हम लिखते हैं p equal to S one, तो ये पॉइंटर जो है ये एस वन को फिर से पॉइंट करने लगता है, ठीक है। और हम आउटपुट के लिए फिर से ये लूप चला रहे हैं और यहाँ से हम लोग ये रोल को देख रहे हैं और नेम को देख रहे हैं और p को प्लस प्लस कर रहे हैं। तो इस बात को हमें हमेशा ध्यान रखना होगा कि अगर हम पॉइंटर को इंक्रीमेंट कर रहे हैं, क्योंकि पॉइंटर हमारा वेरिएबल है, इसे हम इंक्रीज कर सकते हैं और डिक्रीज भी कर सकते हैं, लेकिन अगर ये, ये इंक्रीज करते हुए हम लोग आगे चले जाएंगे तो लास्ट में जो वैल्यू आएगा उसे हम एक्सेस नहीं कर पाएंगे, इसीलिए ये स्टेटमेंट देना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए इसे इम्प्लीमेंट करके देखते हैं। यहाँ पर स्ट्रक्ट स्टूडेंट नाम से यूजर डिफाइंड डेटा टाइप बनाया जा रहा है, जिसमें इंटीजर रोल जो है मेंबर है और नेम जो है हमारा मेंबर है। और यहाँ देखिए एरे ऑफ स्ट्रक्चर जो है एस वन जो है जिसका साइज हमारा फाइव है, ठीक है। और यहाँ पॉइंटर पी लिया गया है और इंटीजर आई वेरिएबल लूप चलाने के लिए लिया जा रहा है। और यहाँ पर जैसा कि मैंने बताया था कि p equal to S लेना बहुत बहुत ही ज़रूरी है। अब ये जो p pointer है, ये पॉइंटर जो है ये एस वन यानी कि एरे ऑफ स्ट्रक्चर को पॉइंट कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर फॉर लूप चलाया जा रहा है I equal to zero से i is lesser than five, i plus plus. जब आई का वैल्यू जीरो होगा तो हम मैसेज देंगे यूजर को इंटर रोल एंड नेम, और यहाँ पर p के हेल्प से एरो ऑपरेटर लगा करके हम लोग क्या करेंगे, रोल को एक्सेस करेंगे। और यहाँ एड्रेस देना बहुत बहुत ही ज़रूरी है जैसे कि हम बताए हैं, ठीक है। पी एरो नेम से हम लोग इनपुट करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर पी प्लस प्लस करके हम लोग इंक्रीज कर रहे हैं, ठीक है। तो जब आई का वैल्यू जीरो होगा तो जीरो लोकेशन में हम इनपुट कर लेंगे, जब आई का वैल्यू वन होगा तो हम लोग वन लोकेशन में इनपुट कर लेंगे, और पी जो है हमेशा ये इंक्रीज होते जाएगा। फिर यहाँ देखिए फॉर लूप चलाया जा रहा है आउटपुट करने के लिए, आई जीरो आई को जीरो से इनिशियलाइज किया गया है, i is lesser than five है और आई प्लस प्लस है, और यहाँ पर प्रिंट किया जा रहा है रोल को और नेम को, और पी को फिर प्लस प्लस किया जा रहा है, ठीक है। लेकिन इससे पहले जो हम लोग प्लस प्लस करके आगे बढ़ते गए थे तो हमारा जो है वो लास्ट लोकेशन में पहुंच गया था, इसीलिए ये स्टेटमेंट देना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कि अगर हम ऐसा नहीं लिखते हैं तो पॉइंटर पी जो है वो एस वन के बिगिनिंग पोजीशन को लोकेट नहीं करेगा, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट देना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए इसे रन करके देखते हैं। देखिए यहाँ जो हमें मैसेज मिल रहा है इंटर रोल, हम हम डाल रहे हैं, इंटर कर रहे हैं, इनपुट कर रहे हैं eleven A A A Enter roll twelve B B B, enter roll and name thirteen C C C, enter roll and name fourteen D D D, enter roll and name fifteen E E E. तो देखिए यहाँ पर जैसा हम लोगों ने इनपुट किया था roll eleven A A A, roll twelve name B B B, roll thirteen C C C, इस तरह से हमें आउटपुट मिल चुका है। यानी कि पॉइंटर के हेल्प से हम लोग इनपुट कर सकते हैं और पॉइंटर के हेल्प से हम लोग एरे ऑफ स्ट्रक्चर में भी इनपुट कर सकते हैं। लेकिन इस बात का हमें ध्यान देना होगा कि पॉइंटर अगर इंक्रीज कर रहे हैं तो उसको बिगिनिंग पोजीशन में फिर से लाना होगा, ठीक है। तो स्टूडेंट, हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो और ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अगर आप हमारे इस वीडियो के हेल्प से इम्प्लीमेंट करते हैं इस प्रोग्राम को मशीन में, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा और घर में रहिएगा, सुरक्षित रहिएगा, लेकिन पढ़ाई मत छोड़िएगा। इसी के साथ मैं अपने वीडियो को एंड करता हूँ। Thank you, best of luck.